नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ एम्प्लॉयबिलिटी स्किल निमी पेटर्न पर आधारित सेट ग्यारह 2020 एग्जाम के लिए V V I objective question निन्यानवे प्रतिशत इसी में से आएगा। दोस्तों आपको हम बता दें कि आप हमारे पिछले वीडियो में देख सकते हैं सेट एक से लेकर सेट दस तक निमी पेटर्न पर आधारित है 2020 एग्जाम के लिए V V I objective question. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कारण दुर्घटना का है? सुरक्षित मशीन पर कार्य करना, कार्य करते समय डागरी का प्रयोग, कार्य करने में जल्दीबाजी करना, सुरक्षा नियमों का पालन करना। निम्नलिखित में से कौन सा कारण दुर्घटना का है? तो दोस्तों आपको हम बता दें कि कार्य करने में जल्दीबाजी करना, आप कोई कार्य करते हैं तो उसमें जल्दीबाजी न करें, आराम से करें, संयम से करें। तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कारण दुर्घटना होने का नहीं है? इसमें से कौन सा कारण जो है नहीं है बताना है आपको। कार्य का पर्याप्त ज्ञान न होना, जानकारी न होने पर भी मशीन को चलाकर देखना, समर्थ से ज़्यादा मेहनत करना, सुरक्षा और नियमों का पालन करना। तो दोस्तों इसमें आपका आंसर है कौन सा दुर्घटना होने का कारण नहीं है, तो सुरक्षा और नियमों का पालन करना आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, दर्शय और श्रव्य माध्यम का क्या उपयोग है? घबराहट दूर करने के लिए किया जाता है, मनोरंजन प्राप्त करने के लिए, अपने लक्ष्य की पहचान करने के लिए, अपने आप को खुश करने के लिए। तो दोस्तों आपको हम बता दें मनोरंजन प्राप्त करने के लिए आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, प्रभावी प्रभावी श्रव्य की बाधाओं में शामिल है दृढ़ संवेग, बोलने की इच्छा, भिन्न दृष्टिकोण, ये सभी। दोस्तों आपको बता दें कि प्रभावी श्रव्य में दृढ़ संवेग, बोलने की इच्छा, भिन्न दृष्टिकोण, ये सभी है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ए I D S का पूर्ण रूप एक्वायर इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है। एड्स एच I we नाम विषाणु के माध्यम से फैलता है। एड्स मानव शरीर की प्रतिरक्षण प्रणाली को क्षतिग्रस्त कर देता है। एच I we का पूर्ण नाम ह्यूमन इम्यून वायरस है। दोस्तों आपको हम बता दें कि आपका आंसर हो जाएगा एच I we का पूर्ण नाम जो है आपको ह्यूमरल इम्यूनोवेरियस है। कौन असत्य है आपको बताना था, तो इसमें ये असत्य है, बाकी आपके सब सत्य है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा, स्वरोजगार से निम्न हानि होती है। वह स्वयं अपना मालिक होता है, वह स्वतंत्रता होता है, वह अपने व्यापार का मालिक होता है, उसकी आय गारंटी वाली नहीं होती है। स्वरोजगार से निम्न हानि होती है, स्वरोजगार से तो उसकी आय गारंटी वाली नहीं होती है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, औद्योगिक नियोजन अस्थायी आदेश अधिनियम उन्नीस सौ चौवालीस के अंतर्गत अस्थायी आदेश की प्रमाणित प्रतिलिपियां संबंधित पार्टियों को भेजने की तारीख से डॉट डॉट दिन के भीतर अपील कर सकता है। कहने का मतलब है दोस्तों, औद्योगिक नियोजन अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस के अंतर्गत आपको आदेश के प्रमाणित प्रतिलिपियां संबंधित पार्टियों को भेजने की तारीख कौन थी? दोस्तों आपको हम बता दें कि आपका आंसर हो जाएगा तीस। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, छटनी किए हुए श्रमिक को पूरी की गई सर्विस के प्रत्येक वर्ष के लिए डॉट डॉट दिन औसत वेतन दर से हर्जाना देना होगा। सात दिन, पंद्रह दिन, इक्कीस दिन, तीस दिन। दोस्तों आपको हम बता दें पंद्रह दिन आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, व्यवसायिक खतरे निम्नलिखित में से किस किन अवस्थाओं में उत्पन्न हो सकते हैं? रासायनिक संकट, भौतिक संकट, जैविक एवं मनोवैज्ञानिक संकट, ये सभी। दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ये सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, व्यवसायिक खतरे उत्पन्न करने वाले पर्यावरणीय कारक किस मार्ग के जरिए शरीर के अंदर प्रवेश पा सकते हैं? श्वसन, अवशोषण, अंतर्ग्रहण, ये सभी। दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ये सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, कारखाना अधिनियम सामान्यतः उन प्रतिष्ठानों में लागू होता है जहां अधिक श्रमिक कार्य करते हैं, रहते हैं और जहां विद्युत की सहायता से उत्पादन क्रिया होती है। दोस्तों आपको हम बता दें कि कारखाना अधिनियम सामान्यतः उन प्रतिष्ठानों में लागू होता है जहां दस या अधिक श्रमिकों कार्य करते हैं और जहां विद्युत की सहायता से उत्पादन क्रिया होती है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस का मुख्य प्रावधान है? स्वास्थ्य सुरक्षा और कल्याण, कार्य के घंटे, बीमारी प्रस्तुति, काम पर दुर्घटना के मामले में श्रमिकों के लाभ, मजदूरी लाभ, वार्षिक छुट्टी। दोस्तों आपको हम बता दें कि निम्नलिखित में कौन सा भारतीय कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस का मुख्य प्रावधान नहीं है? तो बीमारी प्रस्तुति, काम दुर्घटना मामले में श्रमिकों के लाभ। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, धनात्मक मनोवृत्ति के लाभों में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? लोगों से आदर की प्राप्ति, अपनी क्षमताओं की अनुभूति, अधिक आनंद की प्राप्ति, आत्मिक बल की प्राप्ति। धनात्मक मनोवृत्ति लाभों में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? तो दोस्तों आपको हम बता दें कि अपनी क्षमताओं की अनुभूति आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई की स्थापना की गई थी एक जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौंसठ, आठ सितंबर उन्नीस सौ अड़सठ, दस अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ। दोस्तों आपको हम बता दें भारतीय औद्योगिक विकास बैंक यानी कि आईडीबीआई बैंक की स्थापना एक जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को किया गया था। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है नाबार्ड। नाबार्ड है एक बैंक, एक सरकारी विभाग, एक बोर्ड है, एक समिति है। दोस्तों आपको हम बता दें कि यह एक बैंक है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक कंपनी में सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है दो, सात, पाँच या दस। सार्वजनिक कंपनी में सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है सात। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। खाता बही एक है जिसके व्यवसाय के खाते खोले जाते हैं, पुस्तक, शैल, विश्लेषण, उपयुक्त सभी। खाता बही एक जिससे व्यवसाय के खाते खोले जाते हैं। दोस्तों आपको हम बता दें कि पुस्तक आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रतिज्ञा पत्र को भी डॉट डॉट प्रोनोट, शैल, विनियम या सभी। प्रतिज्ञा पत्र को, प्रतिज्ञा पत्र को प्रोनोट भी कहते हैं। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अठारह सौ ईस्वी में उत्पाद उच्च गुणवत्ता वाले होते थे। उस काल में गुणवत्ता सुनिश्चित की जाती थी नवीकरण द्वारा, गणन द्वारा, परीक्षण द्वारा या मरम्मत द्वारा। दोस्तों आपको हम बता दें कि अठारह सौ ईस्वी में उत्पाद गुणवत्ता वाले होते थे। उस काल में, उस काल में गणन द्वारा गुणवत्ता सुनिश्चित होती थी। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निरीक्षण विभाग का, निरीक्षण विभाग का उद्देश्य है त्रुटिपूर्ण उत्पादों को अलग करना ताकि वे ग्राहकों तक न पहुंच पाए, उत्पादों एवं सेवाओं की मात्रा निर्धारण करना, गणना करना, ग्रेड ग्रेडिंग करना एवं रिवर्क करना या सभी। दोस्तों, आपको हम बता दें कि इसमें से त्रुटिपूर्ण उत्पादों को अलग करना ताकि वो ग्राहकों तक न पहुंच पाए, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, राज्य वित्तीय निगम ऋण की वापसी के लिए डॉट डॉट वर्ष की प्रारंभिक छूट प्रदान करता है, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष या छः वर्ष। तो दोस्तों दो वर्ष आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, खेल का सामान और विश्राम साज सामान के लिए प्रक्रिया तथा उत्पादन केंद्र है रांची, मेरठ, आगरा, बेंगलुरु। खेल का सामान और विश्राम साज सामान के लिए प्रतिक्रिया का उत्पादन केंद्र है मेरठ, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पारिवारिक सदस्यों के मध्य होने वाला संचार है अनौपचारिक संचार, औपचारिक संचार, जटिल संचार, तटस्थल संचार। पारिवारिक सदस्यों के मध्य होने वाला संचार है औपचारिक, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, माँ द्वारा पुचकारने पर बच्चों को हंस पड़ना दर्शाता है उसकी खुशी को, उसकी सकारात्मक प्रतिपुष्टि को, माँ के प्रति उसके लगाव को, उसके हंसने के स्वभाव को। दोस्तों आपको हम बता दें कि उसकी सकारात्मक प्रतिपुष्टि को आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सुनने का तात्पर्य है किसी व्यक्ति विशेष की बातों पर ध्यान देना, आसपास मौजूद उद्दीपकों से उत्पन्न आवाज़ का कानों तक पहुंचना, चेतन रूप से कुछ विशेष ध्वनियों पर ध्यान देना, उपरोक्त सभी। दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा किसी व्यक्ति के विशेष की बातों पर ध्यान देना, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। दोस्तों हमारा अगला वीडियो होगा EMPLOYABILITY स्किल निमी पेटर्न पर आधारित सेट बारह 2020 एग्जाम के लिए V.V.I objective question निन्यानवे प्रतिशत इसी में से आएगा। दोस्तों अगर आप हमारे प्रत्येक सेट को रट लेते हैं, गारंटी है कि आप निन्यानवे प्रतिशत उसमें का सवाल सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।